हलो दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे एक ऐसे problem को solve करना जिसमें तीन चीजें हो absolute value हो, quadratic हो और inequality हो और उसके साथ-साथ absolute value जो हो वो दो है यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है तो इस तरह के problem को toughest problem माना जाता है inequality और जो quadratic एक साथ होते हैं और absolute value उसमें तो अगर आप इस problem को solve कर लेते हैं यानि कि इसके concept को समझ जाते हैं तो फिर मुझे नहीं लगता कि कोई भी problem हो इस तरह का जिसमें कि यह तीन चीजें हो या दो चीजें हो एक साथ तो वो आप असानी से solve कर लेंगे तो आप यहाँ पर हम लोग इसको देखते हैं कि इस problem को कैसे solve करना है तो सबसे पहले कि इस problem को solve करने के लिए आपको क्या आना चाहिए आपको modulus function के बारे में पता होना चाहिए absolute value function के बारे में वो क्या होता है mod x होता है कब होता है यह x होता है जब x greater than equal to 0 होता है और equal to minus x होता है जब x less than 0 होता है इसका एक अलग से video है वो आप पहले देख लीजिए अगर आप नहीं देखे हुआ है तो उसको आप अच्छे चाह समझ लीजिए फिर आपको modulus में कोई problem नहीं होगी उसके बाद जब आप यहाँ पर आएंगे तो फिर आपको यह बहुत असानी से समझ में आने लगेगा तो यहाँ पर देखिए कि एक modulus यह है एक modulus यह है और यह greater than equal to 9 दिया हुआ है तो हम लोग क्या करेंगे इस modulus का पहले देखते है कि क्या properties है इसके अंदर यह देखिए यह है x square सभी step को बारी-बारी समझ यह concept समझ गए इसके अंदर का तो फिर आपको बहुत असानी होगी ठीक है थोड़ा साथ लंबा जाएगा यह problem लेकिन इसको आप समझ यह x square minus 3x minus 4 यह mod है तो देखिए यह quantity equation है इसके अंदर इसको आम लोग पहले solve कर लेते हैं ठीक है क्या solve करेंगे इसके roots निकालना है हमारा मक्षद है क्या मक्षद है root निकालना तो यह होजाएगा x square minus 4x फिर यहाँ पर क्या होजाएगा plus x minus 4 ऐसे लिख सकते हैं इसको ठीक है फिर इसको क्या लिख सकते है x into x minus 4 plus यहाँ पर 1 common लेलेंगे तो x minus 4 यह mod के अंदर है यहाँ पर क्या होजाएगा x minus 4 into x plus 1 ठीक है mod के अंदर है हम लोग यह करके रहे हैं यहाँ पर दो चीज़ पथा चला हम लोगों को इसका दो root है minus 1 or plus 4 देखिए minus 1 or plus 4 हम लोग यह कर के रहे हैं कि इसका sign देख रहे है हम लोग कि mod x²-3x-4 कहां पर positive होता है और कहां पर negative होता है इस चीज को check करने के लिए हम लोगोंने यह step लिया यहाँ पर और आप लोग जानते हैं एक और inequalities का वीडियो है जिसमें हमने बताया है कि कैसे यहाँ पर देखते हैं कि जब यह x² होता है quadratic और यह positive होता है इसके coefficient तो इसका root होता है उसके बीच का sign जो होता है वो negative होता है और फिर दोनों तरब positive होता है समझ में आया इसका मतलब क्या हुआ कि minus 1 से पहले यानि कि यह किदर की तरब जा रहा है यह minus infinity की तरब जा रहा है ये किदर की तरफ जा रहा है, प्लस इंफिनिटी की तरफ जा रहा है तो हम लोग चेक क्या कर रहे हैं, कि ये जो mod x is square minus 3 x minus 4 इसका sin यहां पे, कहां पे क्या हुगा, यहां पे negative होगा, यहां पे positive होगा यानि कि minus 1 से पहले यह positive है positive मतलब जो जैसा है वैसा ही वहाँ पे जैसे हम लोग देखे हुए कि mod x equal to x होता जो x greater than equal to 0 है तो positive में जैसा था वैसा ही हो जाएगा x square minus 3x minus 4 जैसा था वैसा ही रहा गया इधर भी वैसा ही रहा जाएगा यह positive वैसा है x square minus 3x minus 4 समझ में आगया यह एक step अभी तक हम लोग किया है तो हमको इसका इस mod का sign पता चला ठीक इसी तरब इसका हम लोग sign पता करेंगे कैसे पता करेंगे यह भी देखिए तो easy x square minus 1 है इसको क्या लिख सकते है x minus 1 into x plus 1 लिख सकते है इसका दो रूट आगया minus 1 और plus 1 समझ में आगया minus 1 and plus 1 यह भी quadratic है यहाँ पर इसका coefficient positive है यह हम लोग बात कर चुके यह अलग वीडियो में तो इसका फिर से यह negative और यह positive हो जाए यह भी positive हो गया समझ में आगया बात तो अब क्या होगा कि इस mod का value negative हो जाएगा मतलब minus of x square minus 1 समझ में आगया और इस field में यानि कि इधर और इधर इधर दोनों क्या होज़एगा positive हो जाएगा तो इधर क्या होगा x square minus 1 यह हो गया इस field में यह minus infinity कि तब जा रहा है यह positive infinity तब जा रहा है और यहां पे भी यह क्या हो जाएगा x square minus 1 यानि कि positive में जैसा था वैसा ही रह जाएगा यह दो चीज पता चला हम लोगों को लेकिन यह दोनों mod है तो एक ही equation में यह तो एक ही equation है न this mod plus this mod is greater or equal to 9 तो अब हम लोगों को क्या check करना है यहां पे क्या point है minus 1 यहां पे क्या point है 4 यहां पे क्या है minus 1 यहां पे क्या point है 1 यहां भी positive से negative हो रहा था negative से positive हो रहा था यह हम लोग discuss कर चुके inequality में जहां पे sign change करता है वो हम लोगों का point होता है consideration करने के लिए root निकालने के लिए मतलब critical point उसको बोल सकते हैं आप यहाँ पे भी यह minus 1 से 1 यह positive से negative, negative से positive होड़ा है तो simple में इतना घूमने की ज़रत नहीं है simply हम लोग यह कह सकते हैं कि इसके पास 3 point है, क्या-क्या है minus 1, 1 and 4 तो इसको फिर से अब आप हम लोग यहाँ पे लिखेंगे इसको अच्छे से समझगे, यह अगर समझगे तो फिर मुझे नहीं लगता कि कोई भी problem होगा वो अब नहीं solve कर सकते हैं ठीक है, तो अब यह देखिए यहाँ पे, कि इसको अब यहाँ से ऐसे करते हैं अब देखिए, यह 3 point होगा minus 1, 1 and 4 और यहाँ पे, 2 mod हम लोगे पस्त, यहाँ पे हम लोग साइट में mod लिख लेते हैं, x square minus 3x minus 4 ठीक है, और यहाँ पे लिख लेते हैं x square minus 1 हम लोग check क्या कर रहे हैं कि इस region में इस दोनों का sign कैसे कैसे change कर रहा है वो देखेंगे हम लोग कैसे देखेंगे, वो देखिए पहले तो अब यहाँ पे क्या होगे यह तीन जब roots आये हैं यहाँ पे तो region कितना होगे, 4 होगे 3 भाग में बाटे, तो एक भाग यह होगे 1, 2, 3 और यह 4 तो 4 अलग अलग जगह पे इसका sign होगा होगा ना, अब देखेंगे यहाँ पे, कि x square minus 3 x minus 4 जो mod था, वो बोल रहा है कि minus 1 और 4 के बीच में negative होगा यहाँ सब लोग यही निकाले ना यानि कि minus 1 से 4 तक यह negative होगा, तो इस region में हम लोग क्या लिख देंगे यहाँ पे, minus of x square minus 3 x minus 4 और इस में भी क्या हो जागा, minus x square minus 3 x minus 4 समझ में आगया बात, यह अलग लिखाओ इसके लिए यह लिखाओ, यह x सातनी expression लिखाओ है, this minus this, यह इसके लिए है, और यह इस region के लिए ठीक है, और इसको छोड़के, जो भी जगा है, वो positive है यानि कि इधर क्या हो जागा यह x square minus 3 x minus 4, इस field में ठीक है, और इस field में क्या हो जागा x square minus 3 x minus 4 जैसा था वो यह सा, same to same समझ में आ रहा है next अब क्या है, x square minus 1 यह इसको देखिए, यहाँ पर यह क्या बोल रहा है कि minus 1 और plus 1 के बीच में यह negative होगा बाकी हर एक जगा यह positive है तो हम लोग यह consider करते हैं कि इन दोनों के बीच में यहाँ पर यह negative होगा, minus x square minus 1, ठीक है और बाकी जो और region है एक, दो, तीन, उस सब जगा पर यह क्या हो जाएगा, positive हो जाएगा x square minus 1 x square minus 1 x square minus 1 एक यह है, एक यह है एक यह है और एक यह है तो आगे बढ़ने से पहले अब check कर लिजे क्या कोई 2 similar है यह 3 similar है, अगर है तो फिर हम लोग तीन ही भाग में बाटेंगे, इसको 3 case बनाना पड़ेगा ठीक है, इसको case में solve करेंगे कि अगर minus infinity से minus 1 तक है तो इसका value क्या होगा minus 1 से 1 के बीच में है तो इसका value क्या होगा फिर इसके बीच में है, तब इसके बीच में है तब क्या होगा, फिर sub answer का union निकलेगा, वो इसका final answer होगा, ठीक है तो अब देखिए यहाँ पर कि, अब हम लोगो की तर और यह region यह दोनों equal है यानि कि minus 1 से पहले और 4 के बाद जो भी value होगा यह दोनों में same होगा तो अब हम लोगों के पास सिर्फ 3 case बचेंगे यह दोनों मिला के यह एक case होगया यह दोनों तो अलग-अलग है यह दोनों minus है यह minus plus है यह दूसरा case होगया यह तीसरा case होगया तीनों case को solve करना पड़ेगा फिर जो union में answer निकलेगा वो answer होगा तो अब हम लोग first case को solve करेंगे first case क्या होगा c1 c1 में क्या होगा जैसे यह दोनों common है तो इसको पहले लेते हैं क्या लेंगे इसका क्या है range देखिए यह दो minus infinity से minus 1 तक है तो minus जब x belongs to कहा से कहा है minus infinity से minus 1 तक ठीक है और union कहा से कहा तक 4 से infinity तक ठीक है 4 से infinity तक उस समय इसका value कितना है अब वो check करना है तो यहाँ पर देखिए इस mod का value यहाँ पर पता चल गया है यह पॉजिटिव है और यह भी पॉजिटिव है तो बस दोनों को लिख देना है यहाँ पर तो इस case में अब यह equation क्या हो जाएगा यह जो inequality है sorry यह अब क्या हो जाएगा यह हो जाएगा यह जैसा था वह जाएगा तो x square minus 3x minus 4 यह positive ही रहेगा और यह फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा plus x square minus 1 और यह क्या है greater than equal to 9 समझ में आ रहा है बात यहाँ पर एक confusion आदमी को होता है वो क्या होता अभी मैं जस्ट बता रहा हूँ अभी तक साइड आपको हुआ होगा या नहीं अभी जस्ट देखते हैं उसको यह देखे यह क्या हो जाएगा 2x square minus 3x minus यह कितना हो जाएगा minus 5 और यह 9 इधर जाएगा तो minus 5 और फिर minus 9 minus 14 greater than equal to 0 ठीक है इसको कितना लिख सकते हैं 2x square minus इसको लिख सकते है minus 7x और फिर इसको लिख सकते है plus 4x minus 14 greater than equal to 0 ठीक है सिर्फ solve करना है इसको यह तो easy है यहाँ से x common लिजिए यह हो जाएगा 2x minus 7 फिर plus यहाँ से 2 common लिजिए तो 2x minus 7 greater than equal to 0 यह हो जाएगा 2x minus 7 into x plus 2 greater than equal to 0 ठीक है तो इसको अब number rank पर डालिए यह हो गया minus 2 यह हो गया 7 by 2 होगा ना x plus 2 equal to 0 तो x equal to minus 2 और यह फिर 7 by 2 और फिर यह quadratic है यहाँ पर यह coefficient यहाँ पर positive है इन दोनों roots के बीच पर indicative और इधर positive इधर positive ठीक है तो अब इसका solution क्या होगा इसका solution मैं इसकी बात नहीं करना हूँ total की अभी यहाँ पर क्या होगा अब यहाँ पर ध्यान देनी की बात क्या है कि हम लोगोंने case क्या लिया था case लिया था minus infinity से minus 1 union 4 से infinity यह तो condition होना चाहिए सबसे पहले तो answer निकल क्या गया minus infinity से minus 2 तक स्मझ मारा है और union 7 by 2 से infinity लेकिन condition यह है तो इन दोनों का intersection किसी एक case के अंदर condition में और result में intersection लेते हैं यह confusion होता है case के अंदर intersection case 2 case 3 case 4 जो भी result निकल के आएगा सब में उस सब का union यह answer होता है ठीक है तब यहाँ पर क्या है minus infinity से minus 1 और minus infinity minus 2 तो इन दोनों का intersection क्या होगा minus 2 समझ में रहा है minus infinity से minus 2 union 7 by 2 से बढ़ा है 4 समझ में रहा है तो 4 से infinity यह हो जागा किना 4 से infinity तो यह एक part का case 1 का answer यह निकल के आया ठीक है अब जब यह निकल के आ गया अब क्या करेंगे case 2 बनाएंगे case 2 समझ में रहा है कि जैसे minus infinity से infinity के बीच में तीन root है minus 1, 1 और 4 कहाँ पे less than minus लेना है कहाँ पे minus 1 को include करना है कहाँ पे 1 को छोड़ देना है 1 include करना है समझ मारा है मतलब जैसे अभी मैं यहाँ पे लिखा ना minus infinity से minus 1 इसको मैं अपने साथ रख इसको हो सकता है कि मैं छोटा bracket में रखता और इसको include नहीं करता है तो इससे कोई फड़क नहीं परता है ठीक है आप यहाँ पे include कीजिए कि अगले वाले में include कीजिए कि पहले वाले में include कीजिए कहीं ने कहीं उसको include करना minus 1 को या तो इसके साथ रखी है या इसके साथ रखी है या इसके साथ लेकिन कहीं ने कहीं equal to 1 अची minus 1 1 और 4 के case में समझ में आ रहा है तो अब यहाँ पे minus 1 हम लोग ले चुके थे ठीक है इसके साथ equal कर चुके थे तो अब दूसरा case क्या होगा, minus 1 से 1 के बीच में अब दिखिए यहाँ पे, क्या होगा x belongs to minus 1, minus 1 तो यहाँ पर ले चुके थे, ठीक है minus 1 से कहा तक, 1 तक, समझ बारा है, तो बाद तो इसको भी हम लोग ऐसे ही छोड़ देते है, minus 1 से 1 यानि कि x, क्या होगा, यहाँ पर, minus 1 से x बड़ा और 1 से छोटा इसके बीच में है, तो जब इसके बीच में है, तो इन दोनों का क्या है value यहाँ पे, यह भी minus, यह भी minus, तो यह inequality क्या हो जाएगा यहाँ पर बनके, minus x square, यह मैं लिख रहा हो समझ मारा बात, ठीक है, अब यह यहाँ पर कितना हो जाएगा, minus 2x square, plus 3x और यह 4 plus 1 is 5, 5 और 9 इधर जाएगा, ठीक है, तब यह क्या हो जाएगा, minus 4 समझ मारा बात, minus 9 हो गया इधर, और पहले से 5 था, तो minus 4 हो जाएगा, greater than equal to 0 ठीक है, अब इसको कैसे solve करेंगे हम लोग, इसको देखिए अब यह क्या हो जाएगा, 2x square, minus 3x, plus 4, less than equal to 0 अब यहाँ पर direct factorization हो नहीं रहा है, 4 into 2 is 8 होता है, और 4 और 2 में कोई relation यहाँ पर बन नहीं रहा है, तो आब यहाँ पर check किजिए, इसका d निकाली यतना है तो आपको पता होगा, quality equation में, कि b a square, b a square कितना है, b a है, यह a है, यह b है, यह c है, तो b a square minus 4 a c, ठीक, b a square कितना हो जाए यहाँ पर, 9 minus 4 into, यह कितना है, 2 into 4, यह कितना है, 9 minus, 4 दोनी 8, 8 चोका 32, this equal to negative, समझ भार है, यानि कि d जो है, वो less than 0 हो गया, यानि कि इसका कोई real root निकलेगा है, इसका imaginary root निकलेगा, लेकिन हम लोग यहाँ पर real number की बात कर रहे है, तो no real solution, तो इस case को solve करने से कोई फाइदा हम लोगों को हुआ नहीं, अब हम लोग क्या करेंगे, case 3 निकालेंगे, case 3, ठीक है, total concept समझ यह, step by step, यह concept और यह steps अगर आप समझ आप है, कोई भी problem होगा, आप उसको आसानी से solve कर लेंगे, case 3 में क्या होगा, अब 1 यहाँ पर हम लोग इंकलूट नहीं किया, अब include कर लेते हैं, इस case में, मैं कहा कोई फाइदा है, इस case में नहीं करते हैं, कहीं पर एक जगा कर लेना है, तो x belongs to 1 से, कहां तक होगा, यह 4 तो एक बार हम लोग कर चुके थी, यहाँ पर देखिए, तो अब यहाँ पर 1 से 4 तक कर लेते हैं, ऐसे, यानि कि इसका मतलब क्या हो गया, कि x greater than equal to 1 less than 4, तो इस case में इसका value कितना है, यहाँ पर यह value हो जाता है negative, और यह value हो जाता है positive, तो इसको यहाँ पर लिख देते हैं, कि this inequality becomes, कितना हो गया, minus x square, यह हो जाएगा, फिर plus 3x, फिर यह हो जाएगा, plus 4, और यह हो जाएगा, plus x square minus 1 greater than equal to 9, ठीक है, सबज़ में आ रहा है, अब देखिए यहाँ पर, minus x square plus x square, यह दोनों cancel हो गया, यहाँ पर, अब यहाँ पर कितना बज़ गया, 3x, और plus 4 minus 1 is 3, greater than equal to 9, फिर यह हो गया, 3 common हो जाएगा, तो x plus 1 greater than equal to 3, यहाँ पर divide करती है, 3th common लेके, तो अब यह क्या हो जाएगा, x greater than equal to 1 इधर जाएगा, तो 2 हो जाएगा, सबज़ में आड़ा बात, अब देखिए, यह x greater than 2 हो गया, condition क्या था, कि x 1 और 4 के बीच में, 1 से बड़ा, unequal, less than 4 और यह आखिया answer कितना, x greater than 2, तो अब इसका और इसका, इन दोनों का क्या होगा, intersection, case के अंदर, intersection, ठीक है, तो यहाँ पर अब x कितना हो जाएगा, x belongs to greater than 2, यानि कि 2 तो include होगा यहाँ लेकिन 4 से छोटा, तो यह होगा final, इस case का, कि 2 से बड़ा और 4 से छोटा 2 include होगा, त सिर्फ 2 solution आया, एक यहाँ पर आया, ठीक है, और एक यहाँ पर आया, तो एक और एक, अब यह दो different cases का solution है, तब इसका union निकालेंगे, तो answer आ जाएगा, ठीक है, अब यह देखिए, यहाँ पर क्या होगा, minus infinity से minus 2, तब यही पर हम लोग एक final number line draw करते हैं, समझ मारा है, थो minus 2, 2 and 4, ठीक है, तो minus infinity से minus 2 include करते हुए, minus infinity से minus 2 include करते हुए, एक हो गया, union 4 से infinity, 4 से 4 को include करते हुए infinity तक, ठीक है, यहाँ पर, तो यह case खतम हो गया, number line पर समझ मारा है, अब यहाँ पर क्या है, 2 से 4, यानिक 2 को include करते हुए, और 4 को include नहीं करना है, इसके हिसाब से, case 3 के हिसाब से, लेकिन case 1 में बोलता है कि 4 को include करना है, समझ मारा है, यानिक 4 को include कर लेंगे, तो अब answer क्या हो जाएगा, minus infinity से minus 2, union 2 से infinity, समझ मारा है, तो अब यहाँ पर x belongs to, कितना हो जाएगा, minus infinity से minus 2, ठीक है, union 2 से infinity, infinity, 2 से infinity, और 2 यहाँ पर include होगा, समझ मारा बात, यह हो गया answer, तो इस तरह के questions को, इस तरह के steps में, और case में divide करकर के, हम लोग solve करते हैं, बारी बारी से, तो conclusion यह है, कि आपको concept पता होना चाहिए, modelers function के बारे में पता होना चाहिए, और किस तरह से case बनाते हैं, किस तरह से number system पर डालते हैं, कैसे इसका sign change होता है, और किस तरह roots के बीच में sign हम लोग डालते हैं, और वो सीखना, यह सब कुछ आता रहेगा, और step by step आप जानते हैं इसको solve करना, तो फिर इस तरह का, किसी type का question होगा, आप उसको असानी से solve कर लेंगे,